हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज के रीडिंग में हम डिस्कस करेंगे कि आपको आपके पार्टनर्स का वेट करना चाहिए या फिर मूव ऑन करना चाहिए। अगर आपके मन में भी ये ख्याल आता है कि मैं वेट करूं या फिर मूव ऑन करूं, तो ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। रीडिंग टाइमलेस है, सो जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी, टाइम की कोई लिमिट नहीं है। लेकिन स्टिल जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइन, सभी जेंडर्स, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लिए इक्वली ओपन है। तो जनरल की तरह ही इस रीडिंग को देखिए, ओपन माइंड के साथ देखिए, जितनी रेजोनेट करे उतनी रख लीजिए एंड बची हुई को जाने दीजिए। सबसे पहले अपने पर्सन का नाम उनको विजुअलाइज कीजिए, उनका नाम लीजिए एंड इस वीडियो को लाइक कर दीजिए प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज करने के लिए। Without much further ado let's get started and हम चेक करेंगे आपके कनेक्शन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, सो दैट आपको समझ में आ जाए ये रीडिंग आप ही की है या फिर किसी और की है। कुछ कार्ड्स मैं निकाल रही हूँ एंड उनकी हेल्प से आपके कनेक्शन के बारे में कुछ चीज़ें जानने की हम कोशिश करेंगे। फर्स्ट कार्ड आया है फाइव ऑफ सोर्ड्स, सेकेंड है टेन ऑफ सोर्ड्स। मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ आपने या फिर आपके पर्सन ने बार बार रिश्तों में धोखे खाए हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। The hermit and seven of wands, one more card लेते हैं एंड द मैजिशियन। सो ये कार्ड्स आए हैं, आई होप आप लोगों को क्लियरली दिख रहे हैं। Gemini, Libra, Aquarius, Virgo, Aries, Leo, Sagittarius energy काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है यहाँ पर। वैसे तो मैजिशियन आ गया है तो सभी जोडियक साइंस यहाँ पर मौजूद हैं। One nineteen, twenty eight and ten numbers काफ़ी प्रोमिनेंट हैं। Nine eighteen, twenty seven, seven sixteen, twenty five, five fourteen, twenty three, ये नंबर्स आपके लिए या आपके पार्टनर्स के लिए प्रोमिनेंट हो सकते हैं। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन ना बहुत क्लेवर हैं, ओवर स्मार्ट हैं। कहते हैं कि प्यार में ना मतलब इंसान को इमोशन से चलना चाहिए, लेकिन ये काफ़ी प्रैक्टिकली एंड लॉजिकली चीज़ों से डील करते हैं। हो सकता है इसकी वजह इनके पास्ट लाइफ के कुछ ऐसे ट्रॉमाज हों जिसकी वजह से ये किसी रिश्ते पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे या किसी रिश्ते पर विश्वास नहीं रख पा रहे। मैं देख पा रही हूँ कि अक्सर आपने या फिर आपके पर्सन ने या फिर आप दोनों ने पुराने रिलेशनशिप्स में धोखे खाए हैं, डिसेप्शन हुआ है, आपको धोखा दिया गया है या उनको धोखा दिया गया है, जिसकी वजह से आपके पर्सन का रिलेशनशिप्स, लव, इन सब चीज़ों से विश्वास उठ सा गया है।
मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन काफ़ी क्लेवर हैं और जब भी आपकी लाइफ में आना चाहते हैं तब ये आते हैं और जब ये निकलना चाहते हैं तब ये निकल जाते हैं, जिसकी वजह से आपको अक्सर बहुत हर्ट होता है। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली ये भी फील कर पा रही हूँ कि जब ये आपकी लाइफ से निकलते हैं तो भी ये आपके बिना नहीं रह पाते। ये वैसे तो अपने आप को ये दिखाते हैं कि ये बहुत स्ट्रॉन्ग हैं एंड इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता एंड ये बहुत क्लेवर और ओवर स्मार्ट हैं, लेकिन अंदर से बाय हार्ट ये बहुत ही इमोशनल हैं। देन ये आपको स्टॉक करना शुरू कर देते हैं एंड ज़्यादा टाइम तक स्टॉक करते करते जब आप इनसे कांटेक्ट ना करें तो ये आपसे कांटेक्ट करते हैं। ऐसा नहीं है कि ये आपसे कांटेक्ट नहीं करते, ये आपसे कांटेक्ट करते हैं। On and off, in and out scenario आप लोगों का बहुत ज़्यादा चल रहा है। अपने पर्सन के मूड स्विंग से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो। आपके पर्सन का बिहेवियर बहुत ही बचकाना है। जहाँ करियर में उनके इतनी अच्छी परफॉर्मेंस है कि वो वेल सेटल हैं और सब कुछ बहुत ही स्मार्टली अचीव कर रहे हैं, वही लव एंड रिलेशनशिप में in and out, on and off, कभी कभी बहुत अच्छे से पेश आना और कभी रूडली बिहेव करना, कभी आपको बहुत अच्छा टाइम देना, आपके साथ बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करना और कभी बिल्कुल बात ना करना, ऐसी वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। इन मूड स्विंग्स को देखकर आप टोटली परेशान हो। आपके पर्सन की बचकानी हरकतों को देखकर आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन ना खुद ही आपसे मूव ऑन करते हैं एंड बाद में आप ही को ब्लेम करते हैं कि आपने उनको कॉल नहीं किया, उनको मैसेज नहीं किया, उनका हाल नहीं पूछा एंड ऐसा दिखाते हैं कि जैसे आप गलत हो वो नहीं। क्यों? क्योंकि आपके पर्सन काफ़ी क्लेवर हैं और काफ़ी ओवर स्मार्ट हैं, तो डेफिनेटली वो अपनी गलती मानने में बिलीव नहीं करते और अगर उनको अंदर से रियलाइज़ हो भी कि गलती उनकी है तो भी वो ऐसे जताएंगे कि जैसे सारी गलती आप ही की है। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन अकेले रहने वाली पर्सनालिटी नहीं है। अगर ज़्यादा टाइम तक इन्हें अकेला रहना पड़े तो ये एग्जॉस्ट होने लगते हैं एंड परेशान होने लगते हैं एंड किसी साथी की तलाश में निकलने लगते हैं। तो ये पर्सन का स्वभाव ऐसा नहीं है कि ये अकेले रहें, पर ये किसी पर भरोसा भी नहीं कर पा रहे हैं कि जिसका, जिसके साथ ये पूरी ज़िंदगी स्पेंड कर सकें और पूरी लाइफ गुजार सकें। आपके पर्सन को डिवाइन काफ़ी अवेयर एंड अवेकन करने की कोशिश कर रही है। आप में से कई लोग स्पिरिचुअल कनेक्शन में, soulmate कनेक्शन में हो सकते हैं। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि अगर आपसे बात ना करें तब आपका पर्सन का अपने करियर में भी फोकस नहीं रहता, अपने करियर में भी ध्यान नहीं रहता। उन्हें आपके बारे में कुछ ना कुछ याद आता रहता है, आप पर गुस्सा आता रहता है, समटाइम खुद पर गुस्सा आता है और समटाइम बहुत ज़्यादा वो परेशान हो जाते हैं, डेस्परेट हो जाते हैं आपके लिए। लेकिन स्टिल इस रिश्ते को सब कुछ होते हुए भी इस रिश्ते में देखिए प्यार है, पोटेंशियल है, स्ट्रेंथ है। ऐसा नहीं है कि आपके पर्सन आपको प्यार नहीं करते, डेफिनेटली करते हैं, लेकिन प्यार की वाइब्रेशन से, लॉन्ग टर्म कमिटमेंट से, मैरिज से, परमानेंट रीयूनियन से दूर भाग रहे हैं। क्यों भाग रहे हैं? क्योंकि अक्सर इनको रिश्तों में धोखे मिले हैं और अब किसी रिश्ते पर ये ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर हीलिंग बहुत वर्क करती है। आपको अपने और अपने पर्सन की और इस रिश्ते की हीलिंग करवानी चाहिए सो that आप लोगों का रिश्ता ग्रो हो और जो आपके पर्सन के ट्रॉमाज हैं वो हील हो। हम और कार्ड से ज़्यादा क्लैरिफाई करने की कोशिश करते हैं कि आपको आपके पर्सन का वेट करना चाहिए कि move on. Ace of swords आया है, किंग ऑफ सोर्ड्स आया है। ओवर थिंकिंग बहुत है, आपके पर्सन भी काफ़ी ज़्यादा ओवर थिंक करते हैं चीज़ों को लेकर एंड आप भी बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करते हैं। अमेजिंग, एटलीस्ट एक कार्ड तो ऐसा आया जिसको देखकर मेरा मन खुश हो गया। And this is two of cups, Cancer, Pisces, Scorpio energy, Gemini, Libra, Aquarius energy, two eleven twenty nine twenty one nineteen twenty eight ten four thirteen thirty one twenty two. ये इंपॉर्टेंट नंबर्स या इंपॉर्टेंट डेट्स आपके लिए हो सकती हैं। द फूल, अमेजिंग। तो ये कार्ड्स मुझे बताते हैं, वैसे वेट करना या मूव ऑन करना आप लोगों का पर्सनल डिसीज़न है, बट जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं मैं आपको बता रही हूँ कि आपको ना इस रिश्ते में क्लैरिटी की कमी है। आपको नहीं समझ में आता कि क्या करें, वेट करें कि मूव ऑन करें, क्योंकि आपके पर्सन ना खुद टोटली कंफ्यूज्ड हैं एंड उन्होंने आपको भी कंफ्यूज करके रखा है। जब आप मूव ऑन होने की कोशिश करते हैं तो ये पर्सन आपकी लाइफ में वापस आ जाते हैं और जब आप वेट करने की कोशिश करते हैं तो ये पर्सन आपकी लाइफ से दूर जाने लगते हैं। रनर चेजर फेज चलता जा रहा है, एक पर्सन रन करता है तो दूसरा चेज करता है, दूसरा रन करता है तो पहले वाला चेज करता है, तो जिसकी वजह से आप टोटली परेशान हैं। इन पर्सन की बचकानी हरकतों की वजह से आप टोटली फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं एंड ये पर्सन खुद इतना कंफ्यूज्ड है कि इन्होंने आपको भी कंफ्यूज कर दिया है। तो मैं आपको बता दूं कि ये पर्सन वैसे आपको बाहर से दिखाते हैं कि ये स्टोन हार्टेड हैं, पत्थर दिल सनम है, चाहे ये मेल हैं चाहे ये फीमेल हैं, लेकिन अंदर से ये बहुत इमोशनल है। आप दोनों का लव जो है टू ऑफ कप्स बताता है, वन साइडेड नहीं है, बोथ साइडेड लव है। जितना प्यार आप अपने पर्सन से करते हैं उतना ही ये आपको करते हैं। द फूल इज इम्प्लाइंग कि एक बार इनको इस प्यार पे भरोसा हो गया, ट्रस्ट हो गया, या फिर खुद पर भरोसा हो गया कि ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये अपनी फीलिंग से भागते हैं, तो ये पूरी दुनिया से लड़कर भी आपको अपना लेंगे। लेकिन अभी इनकी लव एंड रिलेशनशिप को लेकर बहुत ही इमेच्योर सी एनर्जी है।
तो मैं आपको बता दूं, अगर आप वेट करना चाहते हैं तो इस पर्सन के साथ परमानेंट रीयूनाइट करने के लिए या फिर वेडिंग करने के लिए बहुत टाइम लगेगा। क्यों? क्योंकि इमेच्योर एनर्जी से मैच्योर एनर्जी में आने में इस पर्सन को अभी काफ़ी टाइम लग सकता है, ठीक है। और मैं ये भी देख पा रही हूँ कि अगर आप मूव ऑन होने की कोशिश करते हैं तो ये पर्सन आपको होने नहीं देते, तो आपके पास कोई चारा रह नहीं जाता है इनका वेट करने के अलावा। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि ये पर्सन बहुत जल्दी आपको क्लैरिटी देंगे। जब आप इनसे मूव ऑन होने की कोशिश करेंगे तो ये आपको क्लैरिटी देंगे एंड बताएंगे कि इनकी क्या प्रॉब्लम्स है, एंड जिसको देखकर आपको लगेगा कि आपके पर्सन ने एटलीस्ट आपको क्लैरिटी दी है, आपसे स्ट्रेट बात की है, आपसे कोई बात नहीं छुपाई है, और आपको ये भी एहसास होगा कि आपके पर्सन आपको पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, आपको प्यार करते हैं, जिसके बेस पे हो सकता है आप में से कई लोग वेट करने की, वेट करने का डिसीज़न लें, ठीक है। और कार्ड्स देखते हैं। डिवाइन आपको गाइडेंस दे रही है कि आपको अपनी इंट्यूशन सुननी है। वेट और मूव ऑन के चक्कर में अगर आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं तो शांति से बैठिए, मेडिटेट कीजिए और अपनी इंट्यूशन को सुनिए। जो भी आपकी इंट्यूशन कहती है, क्योंकि आप लोग बहुत इंट्यूटिव हैं, उसी चीज़ को फॉलो कीजिए। सो डिवाइन कह रही है कि listen to your own intuition definitely. And आपको वेट कब तक करना पड़ेगा, देखिए ये अगर आपकी तरफ बढ़ेंगे तो बहुत ही स्लो एंड स्टीडी बढ़ेंगे, एंड फाइनली आप लोग एक कब होंगे तो इसमें डेढ़ से दो साल लग सकते हैं आप लोगों को एक होने में, जो कि काफ़ी लंबा टाइम फ्रेम है। वैसे तो मैरिज मटेरियल है ये कनेक्शन, और इस कनेक्शन में आगे जाकर मैरिज हो सकती है, रीयूनियन हो सकता है, लेकिन आपको बहुत इंतज़ार करना पड़ेगा। कुछ लोग चार से पाँच सालों से इस रिश्ते में हों या तीन से चार सालों में, तीन से चार सालों से या दो से तीन सालों से इस कनेक्शन में हो, वो भी पॉसिबिलिटी है। और डेढ़ से दो साल आपको और वेट करना हो, ऐसी भी पॉसिबिलिटी है। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए रीडिंग। टॉरस एनर्जी काफ़ी प्रोमिनेंट है, पाइसेस एनर्जी काफ़ी प्रोमिनेंट है। अगर आपसे रेजोनेट की हो तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. For more clarity you can book your personal paid readings too, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अभी के लिए इतना ही। Bye for now, have a good day and take care.